Hello students, school answer channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए कक्षा छः Ruchira Bhag-I का जो चौथा पाठ है vidyalaya, इसके अभ्यास प्रश्न लेके आई हूँ। तो अब अपन इसके अभ्यास प्रश्न करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट, उच्चारण कृत, उच्चारण करो। इसमें आपके सामने टेबल दिख रही है, आपको इनका उच्चारण करना है, यानी कैसे बोले जाते हैं। मैं आपको साथ साथ में इनका हिंदी अर्थ भी बताऊंगी। अहम, इसका अर्थ होता है मैं, आवाम हम दोनों, वयम हम सब, माम मेरा, आवाम हम दोनों का, अस्मान हम सब का, मम मेरा, आवयो हम दोनों का, अस्माकम हम सब का, तुम तुम्हारा, युवाम तुम दोनों का, यूयम तुम सब का, त्वाम तुम, युवाम तुम दोनों, युष्मान तुम सब, तव माना तुम्हारा, युवयो तुम दोनों का, युष्माकम तुम सब का। जैसे अहम होता है तो यहाँ अस्माकम आ जाता है, और तव है तो यहाँ युष्माकम आ गया। अस्माकम युष्माकम लगभग एक जैसे रूप है। आप एक बार अगर रूप याद कर लोगे तो इस तरीके से दूसरे किसी भी सर्वनाम शब्द के रूप बना सकते हो। अगला क्वेश्चन, निर्देशानुसारं परिवर्तनम कुरुत, निर्देश के अनुसार परिवर्तन करो। यथा जैसे अहम पठामि, इसका अर्थ होता है मैं पढ़ता हूँ। अहम माना मैं, पठामि इसके साथ क्रिया है, तो इसको बहुवचन में बदलना है। तो अहम का बहुवचन होता है वयम। जैसे अहम आवाम वयम, वयम उत्तम पुरुष का बहुवचन है तो क्रिया भी उत्तम पुरुष के बहुवचन की आनी चाहिए। जैसे पठामी पठावे पठामय, तो वयम बहुवचन है और क्रिया भी बहुवचन के, तो वाक्य बन गया वयम पठामय, हम सब पढ़ते हैं। अहम नृत्यामि, मैं नाचता हूँ या नाचती हूँ, क्यों लड़का और लड़की दोनों के लिए ही अहम आता है। इसको बहुवचन में बदलना है तो अहम आवाम वयम, इसका बहुवचन वयम होता है। और नृत्यति नृत्यते नृत्यन्ति, नृत्यसिति नृत्य नृत्य नृत्यामि नृत्यावय नृत्यामह, तो बहुवचन की क्रिया है नृत्यामय, तो अपना वाक्य बन गया वयम नृत्यामय, हम सब नाचते हैं। तो जिस वचन का कर्ता है क्रिया भी उसी वचन की आपको लगानी है, बस यही बात आपको ध्यान में रखनी है। तुम पढ़सी, तुम पढ़ते हो, इसका बहुवचन बनाना है। तो तुम युवाम यूयम, यानी यूयम इसका बहुवचन होता है, तो यूयम लिख दिया। पठसी पढ़ता है पठत, क्रिया पठत बहुवचन की होती है, तो यूयम पठत, तुम सब पढ़ते हो। यूयम बहुवचन है और क्रिया भी बहुवचन की पठत है।
यूयाम क्रीडत, तुम दोनों खेलते हो, इसको एक वचन में बदलना है। तो एक वचन हो गया तुम, और क्रीडत द्विवचन के है तो एक वचन क्रिया हो गई क्रीडसि, तुम क्रीडसि, तुम खेलते हो। आवाम गच्छावह, हम दोनों जाते हैं, इसको बहुवचन में बदलना है। तो अहम आवाम वयम, अहम एक वचन में होता है, आवाम द्विवचन में और वयम बहुवचन में। तो आवाम की जगह तो वयम हो गया और गच्छावे की जगह गच्छामह, वयम गच्छावह, हम सब जाते हैं। अस्माकं पुस्तकानि, हम सबकी पुस्तकें, इसको एक वचन में बदलना है। तो अस्माकम की जगह मम हो गया और पुस्तकानि की जगह पुस्तकम हो गया। तो अपना वाक्य बन गया मम पुस्तकम, मेरी पुस्तक। तव गृहम, तुम्हारा घर, इसको द्विवचन में बदलना है। तो तव की जगह युवयो हो गया, गृहम की जगह गृह हो गया, युवयो गृहे, तुम दोनों का घर। तो आपको कर्ता और क्रिया दोनों एक वचन की रखनी है, तब आपका वाक्य बिल्कुल शुद्ध बनेगा। अगला क्वेश्चन, कोष्टकात् उचितम शब्दम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। कोष्टक में से उचित शब्द चुन करके रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। अब अपने क्या पठामी क्रिया लिखी हुई है और ब्रैकेट में वयम और अहम लिखा हुआ है। तो पठामी आपको ये ध्यान होना चाहिए कि इसके साथ अहम आएगा या वयम आएगा। तो अहम उत्तम पुरुष का एक वचन है, अहम आवाम वयम, और क्रिया चलती है पठामी पठावे पठामे। तो अहम के साथ हमेशा पठामी आती है, इसलिए हमने खाली स्थान में अहम भर दिया। फिर आगे क्रिया दी हुई है गच्छत है और ब्रैकेट में लिखा हुआ है युवाम और यूयम। तो अपन को पता है कि गच्छत द्विवचन की क्रिया है, तो त्वम युवाम यूयम ये रूप होते हैं, त्वम एक वचन होता है, यूयम द्विवचन और यूयम बहुवचन। तो यहाँ क्रिया जब गच्छत द्विवचन की है तो द्विवचन का करता है युवाम, तब अपने खाली स्थान में युवाम गच्छत ये वाक्य बन गया। एतत् लिख दिया, खाली स्थान छोड़ दिया और पुस्तकम ब्रैकेट में लिखा हुआ है माम और मम। अब आपको ये पता लगा रहा है कि यहाँ माम आएगा या मम आएगा। एतत् मम पुस्तकम, ये मेरी पुस्तक है, एक वचन है इसलिए इसमें मम भरा जाएगा। खाली स्थान क्रीडकानि ब्रैकेट में युष्मान और युष्माकम लिखा हुआ है, तो क्रीडकानि के हिसाब से इसमें युष्माकम आएगा। तो वाक्य बन गया युष्माकम क्रीडकानि।
खालिस्तान छात्र स्व ब्रैकेट में लिखा हुआ है वयम और आवाम। तो अपन को इसमें पता किसे चला? स्व है, छात्र में द्विवचन की क्रिया है, स्व भी द्विवचन की है, तो द्विवचन होता है वो आवाम होता है, क्योंकि एक वचन में अहम होता है, द्विवचन में आवाम होता है और बहुवचन में वयम होता है। तो जब क्रिया द्विवचन की है तो कर्ता भी द्विवचन का होएगा। तो खालिस्तान में अपने भर दिया आवाम छात्र स्व है। ऐसा खालिस्तान लेखनी ब्रैकेट में लिखा हुआ है तव या त्वाम, तो ये तुम्हारी लेखनी है, तो तुम्हारी के लिए आएगा त्व। ऐसा त्व लेखनी, ये तुम्हारी लेखनी है यानी तुम्हारी कलम है। तो ये भरने के लिए आपको पट धातु के रूप याद होने चाहिए। और तो पुरुष होते हैं तीन, स तो ते प्रथम पुरुष, त्वम युवाम यूयम मध्यम पुरुष, अहम आवाम वयम उत्तम पुरुष। वो याद जरूर कर लेना ताकि आप जो पुरुष है उसी की क्रिया लगा सको। अगला क्वेश्चन, क्रियापदे वाक्यानि पूर्यत, क्रियापदों की वाक्य से पूर्ति करनी है। इसमें अपने ब्रैकेट में लिखी है पटसी, धावामय है, गच्छावह है, क्रीडत है, लिखामी, पश्यत। यथा जैसे अहम पठामी, मैं पढ़ता हूँ, तो अहम उत्तम पुरुष का एक वचन है, इसके साथ पठामी भी उत्तम पुरुष की एक वचन की क्रिया है। तुम, अब तुम के साथ क्या भरा जाएगा? तुम मध्यम पुरुष का एक वचन है, त्वम युवाम यूयम होता है और इसके रूप चलते हैं पटसी, पढ़ता है, फटत। तो तुम जब एक वचन है तो इसके साथ पटसी क्रिया लगेगी, एक वचन की क्रिया पटसी है तो अपना वाक्य बन गया तुम पटसी, तुम पढ़ते हो। आवाम खालिस्तान, तो आवाम है ये उत्तम पुरुष का द्विवचन है, जैसे अहम आवाम वयम। तो गच्छामि गच्छावे गच्छामे क्रिया चलती है तो आवाम के साथ गच्छावे क्रिया आएगी, हम दोनों जाते हैं या चलते हैं। यूयम, अब अपन को क्रिया लगानी है। अब पहले तो ये पता होना चाहिए कि यूयम कौन से पुरुष का कौन सा वचन है। तो प्रथम पुरुष में तो होता है स तो ते, मध्यम पुरुष में होता है त्वम युवाम यूयम, यानी मध्यम पुरुष का ये बहुवचन है। फिर मध्य पुरुष के बहुवचन की क्रिया आपको लगानी है, पश्यसि पश्यत पश्यत, तो यूयम पश्यत, तुम सब देखते हो। अहम, अब अहम के साथ आप कौन सी क्रिया लगाओगे? अहम उत्तम पुरुष का एक वचन है, अहम आवाम वयम, तो फिर रूप चलते हैं धातु के लिखामी लिखावे लिखामे, तो अहम के साथ आएगा लिखामी। अहम लिखामि, मैं लिखता हूँ। युवाम क्रीडत, अब आपको ये पता होना चाहिए कि युवाम है या कौन सा पुरुष है और कौन सा वचन है। तो मध्यम पुरुष का एक वचन दो, द्विवचन युवाम और बहुवचन यूयम होता है। तो अपन को रूप याद है तो पता चल गया कि यूयम मध्य पुरुष का द्विवचन है, तो इसके साथ लगा दी क्रीडत है, युवाम क्रीडत, तुम दोनों खेलते हो। वयम, अब वयम है, आपको पता होना चाहिए कि कौन से पुरुष का कौन सा वचन है। तो अहम आवाम वयम यानी उत्तम पुरुष का बहुवचन है। तो क्रिया धावा में धावा है धावा में, तो उत्तम पुरुष की बहुवचन की क्रिया धावा में, तो वयम धावा में, हम सब दौड़ते हैं। इसलिए आपको स तो ते प्रथम पुरुष के, तुम युवाम यूयम मध्यम पुरुष, अहम आवाम वयम उत्तम पुरुष, ये जरूर याद कर लेना ताकि आपका कोई भी वाक्य गलत न हो। अगला क्वेश्चन, उचित पदे वाक्य निर्माणम कुरुत। उचित पद से आपको वाक्यों का निर्माण करना है। यहाँ एक पेटिका दी हुई है, इसमें शब्द लिखे हुए हैं मम, तौ, आवयो, युवयो, अस्माकम और युष्माकम। अगर आपको इनका अर्थ नहीं भी आता है तो आप देख करके कुछ ट्रिक है जिसे पता लगा सकते हो कि इसमें क्या भरा जाएगा। ये था, जैसे इसमें उदाहरण दे रखा है, ऐसा मम पुस्तिका, ये मेरी पुस्तक है। जैसे स्त्रीलिंग है उसमें आता है सा, तो सा की जगह आ गया ऐसा, मम पुस्तिका, ये मेरी पुस्तक है, क्योंकि स्त्रीलिंग का रूप है इसलिए यहाँ ऐसा आया। एतत् खालिस्तान गृहम, ये घर है किसका, मम, इसमें आएगा मम माना मेरा, यह मेरा घर है, तो इसमें अपन ने मम भर दिया। फिर मैत्री दृढ़ा, मैत्री दृढ़ा लिखा हुआ है, तो ऊपर में से आप क्या भरोगे, कैसे पता चलेगा आपको, क्रिया के हिसाब से। दृढ़ा, आवयो मैत्री दृढ़ा, हम दोनों की मित्रता मजबूत है। ऐसे है खालिस्तान विद्यालय, यह है विद्यालय है, ऊपर खालिस्तान में देखो तव बचा है कि मम तो आ चुका, इसलिए इसमें तव भर देंगे। ऐसा है तो विद्यालय, ये तुम्हारा विद्यालय है। ऐसा खालिस्तान अध्यापिका, अब इसमें भरा जाएगा यु यु, ये ऐसा यु यु अध्यापिका, ये तुम दोनों की अध्यापिका है।
भारतम खालिस्तान देश है, भारत देश है, किसका? हमारा है, तो हमारे को Sanskrit में अस्माकम कहते हैं, तो यहाँ अस्माकम आ जाएगा। भारतम अस्माकम देश है, भारत हम सब का देश है या हमारा देश है। एतानी खालिस्तान पुस्तकानि, तो ऊपर जो ब्रैकेट है उसमें सिर्फ युष्माकम बचा है, ये देखो यहाँ रह गया, तो इसको ऊपर खालिस्तान कर देंगे। एतानी युष्माकम पुस्तकानि, ये सब तुम्हारी पुस्तकें हैं, क्योंकि एतत् एते एतानी बहुवचन की क्रिया है, पुस्तकम पुस्तके पुस्तकानि ये भी बहुवचन के है, और युष्माकम भी बहुवचन का है, इसलिए तीनों बहुवचन में आ गए। अगला क्वेश्चन, एक वचन पद से बहुवचन पदम, बहुवचन पद से एक वचन पदम च लिखित, यानी एक वचन पद की जगह तो आपको बहुवचन बनाना है और बहुवचन पद की जगह आपको एक वचन लिखना है। ये था, यानी जैसे उदाहरण में बता रखा है, ऐसा है एक वचन है, एते इसका बहुवचन है, स एक वचन है, ते इसका बहुवचन है, क्योंकि स के रूप चलते हैं स तौ ते, स पुल्लिंग का रूप है, और अगर स्त्रीलिंग होता तो सा ते ता होता। स्त्रीलिंग में ते द्विवचन का होता है, जबकि पुल्लिंग में ते बहुवचन का होता है। ये बात आप जरूर ध्यान रखना। ता बहुवचन है, सा इसका एक वचन हो जाएगा। एता बहुवचन है, ऐसा एक वचन हो जाएगा। तो एक वचन है, यूयम बहुवचन हो जाएगा। अस्माकम हमारा बहुवचन है, मम एक वचन हो जाएगा। तौ एक वचन है यानी तुम्हारा, युष्माकम तुम सबका बहुवचन हो जाएगा। एतानि ये बहुवचन है, एतत् इसका एक वचन हो जाएगा। एतत् एते एतानि, ऐसे आप अगर रूप याद रखोगे तो आपके एक वचन, द्विवचन, बहुवचन में कोई गलती नहीं होगी। अगला क्वेश्चन, वार्तालापे रिक्त स्थाने पूरयत, वार्तालाप में रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। यहाँ पर कोई बातचीत हो रही है तो उसके आधार पे आपको शब्दों को यहाँ भरना है। यथा जैसे प्रियंवदा शकुंतले तुम किम करोसि, शकुंतला तुम क्या कर रही हो। तो अब शकुंतला उत्तर देती है, प्रियवदे अहम नृत्यामि, मैं नाच रही हूँ। तुम किम करोसि, तुम क्या कर रही हो। प्रियंवदा शकुंतले अहम गायामि, मैं गाना गा रही हूँ। किम तुम न गायसी, क्या तुम नहीं गाओगी। अब शकुंतला उत्तर देती है, प्रियवदे अहम न गायामि, मैं नहीं गाऊंगी। अहम तु नृत्यामि, मैं तो नाचूंगी।
प्रियंवदा, शकुंतले किम त्वं माता नृत्यति? शकुंतले क्या तुम्हारी माता नाचती है? तो शकुंतला उत्तर देती है, आम हाँ, मम माता अपि नृत्यति, मेरी माता भी नाचती है। प्रियंवदा, साधु अच्छा, आवाम चलावे, हम दोनों चलते हैं। उपयुक्तेन अर्थेन सहयोजित, यानी उपयुक्त अर्थ के साथ इनका मिलान करना है। एक तरफ शब्द दे रखे हैं, एक तरफ अर्थ, तो जिस शब्द के साथ जो अर्थ बैठता है उसको मिलाना है। जैसे पहले सा, तानी, अस्माकम, यूयम, आवाम, मम, युवयो, तव। इधर दे रखा है तुम दोनों का, तुम सब, मेरा, वह स्त्रीलिंग, तुम्हारा, वे नपुंसकलिंग, हम दोनों, हमारा। तो अगर आपको सा का, ताने का अर्थ याद है तो आप इसको अच्छे से मिलान कर सकते हो। अब सा वह स्त्रीलिंग, सा क्या होती है? वह स्त्रीलिंग। अगर स होता तो वह पुल्लिंग होता। तानी, तानी है, इसका अर्थ होता है वे, और ये होता है नपुंसकलिंग। इसके रूप चलते हैं तत् ते तानी। अस्माकम, अस्माकम का अर्थ होता है हमारा। यूयम तुम सब, जैसे मध्यम पुरुष का जो रूप है त्वम युवाम यूयम, त्वम माना तुम, युवाम तुम दोनों, यूयम तुम सब। तो आप अगर तीनों पुरुष याद कर लोगे तो ये सारे अर्थ आपको इजीली याद हो जाएंगे। आवाम हम दोनों, उत्तम पुरुष का एक वचन होता है अहम, द्विवचन होता है आवाम और बहुवचन होता है वयम। तो उस हिसाब से आवाम का अर्थ आपको इजीली याद हो जाएगा कि हम दोनों। मम मेरा, ये आप जब सर्वनाम रूप याद करोगे तो उसमें मम आएगा। यू यो तुम दोनों का, त्व यानी तुम्हारा। तो ये शब्द और अर्थ का आपको मिलान करना है। इसके लिए आप रूप याद कर लेना। अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आई हो तो मुझे कमेंट करके बताना, मैं आपकी समस्या का समाधान जरूर करूंगी। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।